छत्तीसगढ़ राज्य के सरगुजा जिले में राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की पीईकेबी खुली कोयला खदान परियोजना संचालित है। इस परियोजना में राजस्थान राज्य विद्युत के सामाजिक सरोकारों के अंतर्गत कई कार्य संचालित हैं, जिनमें परियोजना के अंतर्गत आने वाले आसपास के 14 ग्रामों में स्वास्थ्य सेवाएं और जागरूकता के कार्यक्रमों का संचालन किया जा रहा है। R R V U N L के निगमित सामाजिक उत्तरदायित्व के तहत अदानी फाउंडेशन द्वारा जन स्वास्थ्य जागरूकता की एक अनूठी पहल प्रोजेक्ट स्वस्थ ग्राम के रूप में शुरू किया गया है, जिसके तहत सर्वप्रथम अदानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड के क्वालिफाइड डॉक्टरों द्वारा ग्राम सुविधाकर्ताओं को सामान्य एवं कुछ विशेष रोगों के लक्षण, कारण और उससे बचाव के उपायों के बारे में प्रशिक्षित किया जाता है, जिनमें मुख्य रोगों जैसे मलेरिया बुखार, डेंगू बुखार, उल्टी, दस्त एवं पेचिश से बचाव, लू का लगना, मधुमेह, पीलिया, उच्च रक्तचाप तथा माहवारी स्वच्छता इत्यादि हैं। एक मानक संचालन प्रक्रिया के तहत इन रोगों के लक्षणों, कारणों एवं बचाव का प्रशिक्षण प्राप्त कर ये ग्राम सुविधाकर्तागण संबंधित परियोजना में आने वाले गांवों में ग्रामीणों को जागरूक करती हैं। ग्राम घाटबर्रा, फतेहपुर, सालही, परसा, जनार्दनपुर तथा बासेन आदि ग्रामों में ग्रामीणों, जिसमें विशेषकर आदिवासी महिलाओं एवं किशोरी बालिकाओं को पिछले 10 वर्षों से सभी प्रमुख बीमारियों और इसके स्वास्थ्य विषयों पर जागरूक करती आ रही है। प्रोजेक्ट स्वस्थ ग्राम के अंतर्गत संचालित होने वाले इन स्वास्थ्य जागरूकता अभियान का असर ग्रामीण अंचलों में यूं हुआ है कि जागरूक महिलाएं निषेधात्मक उपायों को अपनाकर अपने परिवार के सदस्यों को बीमार होने से बचा रही हैं, जिसके फलस्वरूप परिवार के कामकाजी लोगों की उपस्थिति कार्यस्थल पर ज्यादा रहती है, तो वहीं स्कूली छात्रों की उपस्थिति भी स्कूलों में अब ज्यादा रहने लगी है। कोयला खदान के संचालन से इस तरह का सीधा स्वास्थ्य लाभ सामाजिक स्तर पर स्थानीय लोगों को मिलने से सालही, घाटबर्रा, फतेहपुर, परसा एवं जनार्दनपुर आदि ग्राम पंचायतों के पंचायत प्रतिनिधिगण इस सामाजिक पहल की प्रशंसा कर रहे हैं। राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड अदानी फाउंडेशन की सहभागिता में इस तरह के स्वास्थ्य संबंधी स्वास्थ्य पहल करने के लिए प्रतिबद्ध है।
मैं घनश्याम प्रसाद यादव, ग्राम पंचायत घाटबर्रा। अदानी फाउंडेशन की ओर से जो कार्य चल रहा है, यहाँ मलेरिया, उल्टी, दस्त, पेचिश, बुखार जितने भी आते हैं वो सारी दवाइयाँ अदानी फाउंडेशन की ओर से दिया जाता है। अदानी को इसमें धन्यवाद देते हैं।
मेरा नाम सुनीता सिंह है, ग्राम फतेहपुर की हूँ, वार्ड क्रमांक सत्रह के पंच हूँ। अदानी फाउंडेशन के द्वारा सात जागरूकता अभियान चला जा रहा है, महिला पुरुष को जागृत किया जा रहा है।
उमाशंकर यादव, ग्राम पंचायत परसा का पूर्व उप सरपंच हूँ। अदानी फाउंडेशन के द्वारा स्वास्थ्य जागरूकता कार्यक्रम चलाया जा रहा है, इसका मैं प्रशंसा करता हूँ, जिससे मलेरिया, डायरिया, मधुमेह आदि का जागरूकता जोड़कर जानकारी दिया जाता है, जिसमें लोग अपना इसका ख्याल शरीर का खुद रख रहे हैं।